इस प्रोग्राम इस स्पॉंसर बाई HRS Automobile को स्पॉंसर बाई डाइटीशियन पायल भाटिया नमस्कार आप सभी का स्वागत है वो इस सुफपानी पत में और मैं हूँ आपके साथ गरिमा तोमर भारत ने अब चीन पर पूरी तरह से डिजिटल स्ट्राइक कर दी है भारत एक के बाद एक चीन को बड़े जटके दिये जा रहा है पहले भारत ने चीन की 224 चीनी आप बैन कर चीन को जटका दिया और अब एक बार फिर से भारत ने यही किया सरकार ने फिर चीन के 118 एप बैन कर दिये जिनमें प्रमुकृप से PUBG भी शामिल है आपको बता दे कि दो दिन पहले चीन की ओर से हुई आकरमक्ता को दिखाने और भारतिय सिना से प्रतिकार के बाद यह फैसला लिया गया चीन से टकराव बढ़ने के बाद से अब तक भारत चीन से जुड़े 224 एप पर रोक लगा चुका है जिसमें कई क्लॉन भी शामिल है इलेक्ट्रोनिक्स और IT मंत्राले के ओर से लिए गई इस फैसले में जिन एप को प्रतिबंदित किया गया है उनमें शामिल है उनमें PUBG के अलावा बाइडू, वीचैट, लुडोवर्ड, चेसरेस, यूको, यूलाइव, टंटन जैसे एप शामिल हैं ये फैसला सुरक्षा, सनरक्षा और भारतिय समप्रभुता के लिहाद से लिया गया मंत्राले के फैसला, अनुसार देश में मुबाइल और इंटरनेट का इस्तिमाल करने वाले देशवास्यों के लिए ये एक सेफगार साबित होगा एप पर रोक लगाने के लिए इंडियन साइबर क्राइम कोर्डिनेशन सेंटर और किंद्रिया ग्रह मंत्राले पहले ही सिफारिश करता आ रहा है हाला कि पबजी जैसे कई गेमिंग एप के बंद होने से देश के कुछ युवा निराश जरूर है लेकिन वही हम उन युवाओं को ये भी बताना चाहते हैं कि इंडियन मर्जन में भी इस तरह के कई गेमिंग एप बनाने की तयारी शुरू करती है और वही प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने भी मोबाइल गेम के स्टार्ट अप को प्रेरित किया है अभी तक के लिए इतना ही इसी तरह की तमाम गती वीडियो को देखने के लिए जुड़े रहे वोई सुफपानी पत के साथ नमस्कार